Hello students, welcome to my channel. बच्चों, यूपी बोर्ड इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 शुरू होने वाली है। अब इसकी इंटरमीडिएट में जो आंसर सीट है, उस आंसर सीट को हम कैसे भरेंगे, जो फ्रंट पेज होता है, इस फ्रंट पेज को कैसे भरेंगे। तो इस बार जो है यह कापी आपको अ कापी जो है इस प्रकार से होगी। इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तर प्रदेश, यहाँ पर ये केंद्र व्यवस्थापक की मुहर लगी होगी, केंद्र की मुहर लगी होगी। इसमें टोटल 32 पेज होंगे। यहाँ पर ये जो फ्रंट पेज है, परीक्षार्थी क्रमांक एक से पाँच तक की सभी प्रविष्टियाँ शुद्ध एवं स्पष्ट रूप से स्वयं भरें। अब इसमें देख रहे होंगे one two three four five, यहाँ पर ये सिक्स और ये सेवन, ये चीजें जो है दी गई हैं। और साथ ही में इस पन्ने पर ये भी होता है, कापी के मूल्यांकन के लिए जो है ये प्रश्न संख्या और ये प्राप्तांक ये बने होते हैं। तो यहाँ पर आपका पार्ट सिर्फ एक से लेकर के पांच यानी छह तक का है। एक से लेकर के छह तक आपको फ्रंट पेज पर भरना है, इसमें किसी तरह से कोई गलती नहीं होनी चाहिए। अब देखिए आपके पास क्या-क्या चीजें होंगी। आपका जो है एक पंजीकरण कार्ड होगा, इसके बाद आपके पास जो है एक एडमिट कार्ड होगा। तो अब यहाँ पर ये देख रहे हैं कि जो एडमिट कार्ड है, इस एडमिट कार्ड में ये रोल नंबर है, तो ये टू से शुरू है, टू से स्टार्ट है, इसका मतलब है कि ये इंटरमीडिएट का है। तेईस यह परीक्षा का वर्ष है और इसके बाद ये बाकी रोल नंबर आपके होते हैं। अब यहाँ पर यहाँ देख रहे हैं कि परीक्षा केंद्र का नाम, तो ये zero nine seven eight seven यह परीक्षा केंद्र का कोड है और इसके आगे जो है यह परीक्षा केंद्र का नाम होगा। तो ये हो गया सेंटर कोड और ये हो गया सेंटर नंबर, यानी ये हो गया पूरा आपका सेंटर। तो जब भी आप परीक्षा केंद्र का नाम लिखेंगे तो आपकी कोशिश यही हो कि सेंटर नंबर के साथ लिखें। इस तरह से आपको पेपर मिलेगा, जो बोर्ड का पेपर है। इस पेपर में यहां पर ये जैसे ये हिंदी का पेपर है, ये सैंपल के रूप में मैंने 2022 का एक सेट उठाया है। तो 101 इसे कहते हैं विषय कोड, यह बाएं तरफ लिखा होगा, दाहिने तरफ यहां पर लिखा होता है इस तरह से जैसे लिखा है 301 DL। तो इसे जो है प्रश्न पत्र कोड या प्रश्न पत्र सीरीज या मार्का या पेपर कोड कहते हैं या संकेतांक कहते हैं। तो यहां पर जो संकेतांक है वह 301 DL है।
अब इसे हम भरेंगे तो देखिए, परीक्षार्थी का अनुक्रमांक, परीक्षार्थी का अनुक्रमांक, तो इसको भरने के लिए आपको एडमिट कार्ड की जरूरत है। एडमिट कार्ड में अब देखिए यहाँ पे रोल नंबर है two two three seven four zero nine nine five six, तो आप यहाँ पर इसको लिख देंगे। परीक्षार्थी का अनुक्रमांक शब्दों में, तो इसमें जो है अधिकतर बच्चे इसे ऐसे लिखेंगे कि दो अरब तेईस करोड़ चौहत्तर लाख नौ हजार नौ सौ छप्पन, लेकिन इसमें लिखने में बहुत गलतियां होती हैं, इसलिए इस बार बोर्ड ने निर्देशित किया है कि इसे हम डिजिट के रूप में ही लिखेंगे। जैसे ये देखिए दो दो तीन सात चार शून्य नौ नौ पाँच छः, ये देखिए इस तरह से इसको हम लिखेंगे। अब अरब खरब और लाख करोड़ में आपको इसे नहीं लिखना है, तो जो भी डिजिट है दो दो तीन सात चार शून्य नौ नौ पाँच छः, आप इस तरह से लिखेंगे। और लिखते समय इस बात का भी ध्यान रखें कि ये अगर आप इसे बड़ा ब्रैकेट में लिखते हैं तो अगर कोई डिजिट नीचे भी लिखते हैं तो यह आपको पता रहेगा कि हमने नीचे लिखा है, तो देखते समय जो है यह पकड़ में आ जाएगा। विषय, अब जैसे हिंदी का पेपर है, जो पेपर कोड उठाया गया यहाँ पर वो हिंदी का दिखाया गया है, तो ये सामान्य हिंदी या साहित्यिक हिंदी जैसा भी पेपर होगा। प्रश्न पत्र, तो यहाँ पर प्रश्न पत्र केवल एक ही है, पेपर जो है फर्स्ट और सेकंड नहीं है, तो प्रश्न पत्र केवल हो जाएगा। प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक, जो कि आपने अभी देखा कि 301 DL लिखा हुआ था, तो जो भी पेपर आपको मिलेगा उस पेपर के ऊपर लिखा रहेगा, तो आप वहां से इसको देख करके भर लेंगे। परीक्षा का दिन, अब पहला दिन, तो पहला दिन बृहस्पतिवार है, परीक्षा की तिथि है सोलह दो दो हजार तेईस और ये इंटरमीडिएट की परीक्षा है, तो इंटरमीडिएट की अधिकतर परीक्षाएं वह द्वितीय पाली में होती हैं। कोई पेपर ऐसा भी हो सकता है कि प्रथम पाली में भी हो, तो जिस पाली में आप एग्जाम दे रहे हैं यहां पर लिखेंगे। अब जैसे ये हिंदी के लिए है, ये द्वितीय पाली में है, तो यहां पर डेट हो गया और ये इसकी पाली हो गई। केंद्र का नाम, केंद्र का नाम जब आप लिखेंगे तो कोड के साथ लिखें। तो ये देखिए zero nine seven eight seven जैसे यानी रेलवे गर्ल्स इंटर कॉलेज के लिए, तो ये जो है यहां पर आप इसको लिख देंगे। इसके बाद पांचवा आता है संलग्न ब उत्तर पुस्तकों की संख्या। अ कापी के अतिरिक्त यदि आप बी कापी लेते हैं, ब कापी लेते हैं, तो वह एक कापी लिया आपने, दो कापी लिया, तीन कापी लिया, तो जितनी भी कापी लेंगे ये लिखेंगे।
अब इसमें 32 पेज होते हैं, अगर अच्छी तरह से लिखे जाएँ तो यह सफिशियंट होते हैं। फिर भी आप जो है अगर कापी भर जाती है तो आप जो है बी कापी लेंगे, कापी के दोनों तरफ़ लिखेंगे, अनावश्यक पेज को आप बर्बाद नहीं करेंगे। तो जैसे मान लीजिए कि आपने बी कापी नहीं लिया तो बी कापी जब नहीं लिया तो यहाँ पर हम भर देंगे शून्य। ये लास्ट में भरा जाता है। अब देखिए परीक्षा कक्ष जिस रूम में आप एग्ज़ाम दे रहे हैं, जैसे मान लीजिए कि ये जो रोल नंबर हमने भरा, सपोज़ कर लीजिए कि ये रूम नंबर सेवन में एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा ज़ीरो सेवन। अब इसके बाद आपके कक्ष में जो इन्विजिलेटर होंगे यह पूरा देखेंगे, मिलाएँगे प्रवेश पत्र से और यहाँ पर स्पष्ट रूप से हस्ताक्षर करेंगे और डेट डालेंगे। तो इस प्रकार से यह पूरा हो गया। अब इसके बाद आप जो है पेज को पलटेंगे और मार्जिन लेफ़्ट साइड अगर है तो ठीक है, नहीं है तो आप मार्जिन जो है लेफ़्ट साइड खींचेंगे और फिर इसके बाद लिखना शुरू करेंगे। लिखते समय भी आपको थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखना होता है कि सभी प्रश्न के जो जैसे एक का क है, एक का ख है, एक का ग, तो आप एक क, एक ख, एक ग ऐसे करके लिखिए। दूसरे का मान लीजिए चार पार्ट है, दो का क, दो का ख, तो एक जगह सिर्फ़ दो लिख करके क ख ग न लिखें, बल्कि दो का क, दो का ख, दो का ग, दो का घ ऐसे करके आप लिखें। तो एग्जामिनर को देखने में बहुत ही आसानी होती है और नंबर जो है अच्छे मिलते हैं। इसी के साथ साथ कुछ आपको आवश्यक इंस्ट्रक्शन इस प्रकार से हैं कि प्रवेश पत्र, रजिस्ट्रेशन कार्ड, लेखन सामग्री यानी पेन, पेंसिल, स्केल इत्यादि जो लिखने की मटेरियल है ये आप अपने साथ रखेंगे। अपने विद्यालय का परिचय पत्र, अगर आपके पास कोई एडमिट कार्ड के अतिरिक्त जो है अगर परिचय पत्र है तो परिचय पत्र आप रख सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई आवश्यक नहीं है। जहाँ तक संभव हो आप चप्पल या सैंडल पहन कर जाएँ, क्योंकि कुछ विद्यालयों में होता है कि जूता मोजा उतरवा दिया जाता है कि बच्चे कहीं नकल न लाए हों, इसलिए जो है अच्छा यही होगा कि आप चप्पल या सैंडल पहन कर जाएँ। परीक्षा कक्ष में जाने के पहले अपना पॉकेट पेन बॉक्स अच्छी तरह से चेक कर लें कि उसमें किसी प्रकार का अन्य कागज या सामग्री न हो और साथ में कोई अन्य सामग्री या कागज न ले जाएँ। पेन बॉक्स जो है ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, पारदर्शी होना चाहिए और उसकी साइज थोड़ा बड़ा रखिए और उसी में अपने एडमिट कार्ड को एक साइड और दूसरे साइड जो है रजिस्ट्रेशन कार्ड को रखिए ताकि उसमें से निकालने की जरूरत न पड़े। तो इससे फायदा ये होगा कि यह खोने का डर नहीं रहेगा, क्योंकि जब निकाल के दिखाते हैं तो कहीं इधर उधर हो सकता है, अगर उसी में पड़ा रहेगा तो यह खोएगा नहीं। व्हाइटनर का प्रयोग कदापि न करें। कहीं पे अगर कोई गलती हो जाती है तो आप जो है उसे क्रॉस करके और उसी के बगल में लिख देंगे। धैर्य बनाए रखें, क्योंकि कभी-कभी होता है कि आ, कुछ प्रश्न ऐसे दिख जाते हैं जो कि जल्दी से समझ में नहीं आते हैं, तो घबराना नहीं चाहिए। आप धैर्य बनाए रखें। यदि कोई प्रश्न न आ रहा हो तो उस पर अनावश्यक समय बर्बाद न करें, बल्कि जब सभी प्रश्न आप हल कर लेते हैं उसके पश्चात उस प्रश्न को हल करने का प्रयत्न करें। और अगर किसी तरह की कोई असुविधा होती है तो आप संबंधित जो कक्ष निरीक्षक हैं उन कक्ष निरीक्षक से आप अपनी बात कह सकते हैं। जैसे कोई चीज़ भरने में असुविधा हो रही है, पेपर में कोई किसी तरह की कोई कटिंग दिख रही है, या पूरे पेज अच्छी तरह से नहीं छपे हुए हैं, या कॉपी में पेज कुछ फटा हुआ है, पेज गायब है, तो इस तरह की बात आप तुरंत जो है अपने कक्ष निरीक्षक को बताएंगे। अब आप अच्छे से परीक्षा दें, सफल होने की शुभकामनाएं। Wish you all the best.